मुझे नहीं पता था कि यह सवाल इतना लोकप्रिय है।
See, with all due respect,
देखिए, सभी धार्मिक लोगों के प्रति पूरे सम्मान के साथ मैं कहना चाहता हूँ, मूल रूप से धर्म का मतलब होता है विश्वास, किसी चीज पर विश्वास करना। जब कोई कहता है कि मैं एक धार्मिक व्यक्ति हूँ, तो वे खुद को बिलीवर यानी विश्वास करने वाला कहते हैं। हाँ, विश्वास। विश्वास करने का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि आप कोई चीज नहीं जानते, मगर आप ये मानने को तैयार नहीं हैं कि मैं नहीं जानता, इसलिए आप विश्वास कर लेते हैं। मैं कह रहा हूँ, अगर आप किसी चीज को नहीं जानते तो आप सिर्फ ये क्यों नहीं कहते कि मैं नहीं जानता? हेलो, क्या यह ठीक है? अगर मैं कोई चीज नहीं जानता तो मैं कहता हूँ कि मैं नहीं जानता, क्योंकि मैं नहीं जानता एक जबरदस्त संभावना है। जब आप कहते हैं कि मैं नहीं जानता तो जानने की चाह, जानने की जिज्ञासा और जानने की संभावना आपके जीवन में एक जीती जागती हकीकत बन जाती है। जो कुछ भी मैं नहीं जानता मैं उस पर विश्वास कर लेता हूँ। इसके कारण बहुत सारी चीजें हुई हैं। इससे एक चीज ये होती है कि आपके अंदर आत्मविश्वास आ जाता है। मुझे विश्वास है, मतलब आपके अंदर आत्मविश्वास आ जाता है। मगर स्पष्टता के बिना आत्मविश्वास एक तबाही है। ये एक ऐसी तबाही है दुनिया में कई अलग-अलग स्तरों पर प्रकट हो रही है। जिन लोगों को कुछ भी नहीं आता, जो ये भी नहीं देख सकते कि उनके सामने क्या है, उनमें बहुत अधिक आत्मविश्वास है। ये खतरनाक है। अगर आप देख नहीं सकते तो कम से कम आपको हिचकिचाना चाहिए, है ना? अगर आप नहीं देख सकते तो कम से कम आपको हिचकिचाना चाहिए, लेकिन आप देख नहीं सकते और आपके अंदर आत्मविश्वास है। विश्वास करने से यही होता है, स्पष्टता के बिना आत्मविश्वास आ जाता है। आप अपने विश्वास तक कैसे पहुँचते हैं? इसके कई तरीके हैं। क्या मैं आपको एक चुटकुला सुना सकता हूँ? चलेगा? यह एक गंभीर सवाल है। चुटकुला चलेगा? आप लोग इतने गंभीर लग रहे हैं, मुझे आपसे डर लग रहा है। यह घटना न्यूयॉर्क सिटी में हुई। आठ साल का एक लड़का दोपहर में स्कूल से घर आया। घर पर उसकी बहुत प्रगतिशील माँ थी। जाहिर है कि वो अकेली रहती थी। लड़के ने घर आकर पूछा, मामा, भगवान आदमी है या औरत? अमेरिका में इस पर बड़ी बहस चल रही है। भगवान आदमी है या औरत, अमेरिका में इस मुद्दे पर बहुत बहस हो रही है। पिछले चुनाव में उन्होंने इससे सुलझाने की कोशिश की थी और आप जानते हैं कि क्या हुआ। माँ ने सोचा, एक प्रगतिशील महिला होने के नाते उसने देश में चल रही सारी जेंडर पॉलिटिक्स के बारे में सोचा और काफी सोचने के बाद उसने कहा, दोनों।
लड़का गहरी सोच में पड़ गया। कुछ समय बाद वो वापस आया और उसने पूछा, मम्मा, भगवान काले हैं या गोरे? इसके पिछले चुनाव में उन्होंने इस मुद्दे को हल करने की कोशिश की थी, क्योंकि रंग भेद की राजनीति भी बहुत बड़ी चीज है। उसने देश में चल रही सारी रंग भेद की राजनीति के बारे में सोचा। बहुत सोचने के बाद उसने कहा, दोनों। फिर लड़का गहरी सोच में पड़ गया। बहुत देर तक सोचने के बाद उसने वापस आकर पूछा, ममा, भगवान सामान्य है या समलैंगिक? मां ने जीवन के इस पहलू से जुड़ी सारी राजनीति के बारे में अच्छी तरह सोचा और कहा, दोनों। लड़का खुशी से उछल पड़ा, मैं समझ गया, मैं समझ गया, वो माइकल जैक्सन है। मुझे नहीं पता कि आप अपने विश्वास तक कैसे पहुंचे।
You must understand
आपको समझना चाहिए कि ये एक बिना भगवान की संस्कृति है। इस संस्कृति में हमने हमेशा आपसे कहा है कि आपका जीवन आपका कर्म है। हाँ या नहीं? आप भूल गए हैं। इस संस्कृति में हमने हमेशा आपसे कहा, आपका जीवन आपका कर्म है। इसका मतलब है कि आपका जीवन आपने खुद बनाया है, कोई वहां से आपको मैनेज नहीं कर रहा। आपका जीवन पूरी तरह से आपका कर्म है। आप लंबे हैं, नाटे हैं, काबिल हैं, नाकाबिल हैं, आप कुछ कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। हम कहते हैं अयो कर्मा।
we
हम हमेशा से आपसे कहते रहे हैं, आपका जीवन पूरी तरह से आपका बनाया हुआ है, मगर इसे हमने कुछ और बना दिया
into something else,
और अब हम भी ऊपर देखने लगे हैं।
ऊपर वाला।
आप सभी इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं, मुझे बताइए, ये ग्रह गोल है या चपटा? सच में ये गोल है? कुछ लोग नहीं बोल रहे हैं। ये लड़की, क्या ये ग्रह गोल है बताइए?
<laughs>
हाँ। क्या ये घूम रहा है? आप उत्तरी ध्रुव पर भी नहीं हैं, आप यहां चेन्नई में हैं। यहां अगर आप ऊपर देखें और ग्रह घूम रहा है तो आप हमेशा गलत दिशा में ही देखेंगे। हेलो, आपको यह भी नहीं पता कि ऊपर कहां है। इस ब्रह्मांड में क्या आप जानते हैं कि ऊपर कहां है और नीचे कहां है? हेलो, क्या कहीं निशान लगा है दिस साइड अप? क्या आप कभी भी पता लगा पाएंगे कि इस ब्रह्मांड में ऊपर कहां है? नहीं। फिर आप ऊपर किसे देख रहे हैं? जब आप ये भी नहीं जानते कि ऊपर कहां है तो आप ये कैसे जानते हैं कि ऊपर कौन है?
इसका क्या यह मतलब है कि मैंने ये दुनिया बनाई है? नहीं, निश्चित रूप से आपके और मेरे आने से पहले सब कुछ यहाँ था, है ना? तो अब कम से कम आपको यह तो कहना चाहिए कि मैं वाकई नहीं जानता। समस्या यह है कि कोई आस्तिक है तो कोई नास्तिक है। वे अलग लोग नहीं हैं, बस उनके कपड़े अलग हैं। बकवास वही है। एक व्यक्ति जो नहीं जानता उस पर सकारात्मक रूप से विश्वास करता है, दूसरा व्यक्ति जो नहीं जानता उस पर नकारात्मक रूप से विश्वास करता है। दोनों ही किसी ऐसी चीज में विश्वास करते हैं जो वो नहीं जानते, है ना?
What
इंसान के साथ समस्या क्या है कि आप स्वीकार नहीं कर सकते कि मैं नहीं जानता। आपका यह कहना बहुत ही बढ़िया, बहुत मानवीय है कि मैं नहीं जानता, है ना? अगर आप नहीं जानते, अगर आप समझ जाते हैं कि आप वाकई नहीं जानते, तो आपकी बुद्धि हमेशा सतर्क रहेगी, वो कभी सोएगी नहीं। हमेशा आपके जीवन के हर पल में, आपके सोते समय भी वो सजग रहेगी, अगर आप जान जाते हैं कि मैं वाकई नहीं जानता।
this,
इस विश्वास के चलते आप बस पोंगल खाकर,
you know.
आप बस सुस्त हो गए हैं। पूरी दुनिया सुस्त हो गई है। सुस्त से मेरा मतलब शारीरिक रूप से सुस्त नहीं, बुद्धि सुस्त हो गई है, क्योंकि वो किसी चीज में विश्वास करते हैं। हर कोई किसी बकवास में विश्वास करता है। क्या हम ईमानदारी से कह सकते हैं, इस देश के युवाओं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या हम ईमानदारी से कह सकते हैं कि जो मैं जानता हूं वो जानता हूं, जो मैं नहीं जानता वो नहीं जानता? क्या यह ठीक है? भारत के युवाओं, मैं आपसे पूछ रहा हूं।